हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है अपने यूट्यूब चैनल के अंदर। तो गाइस आज के इस वीडियो के अंदर हमारे पास फ्रेंड यहाँ पे एक फ़ोन रिपेयर के लिए आया हुआ है। ये MI का फ़ोन है और ये फ़ोन गाइस हमारे पास एक टेक्नीशियन के थ्रू रिपेयर में आया हुआ है। सबसे पहले इसकी हम प्रॉब्लम को चेक करेंगे। उनका कहना गाइस ये है कि ये सेट ऑन होता है, ठीक है, बट कम्प्लीटली ऑन नहीं रह पाता है। मतलब सेट कम्प्लीटली तो ऑन हो जाता है बट कंप्लीट ऑन रह नहीं पाता है, ठीक है। मतलब जो फ़ोन है वो स्टेबल नहीं रह पाता है। उन्होंने इसको फ्लैशिंग भी करवाया है। इसकी फ्लैशिंग तो गाइस ये ऑनलाइन ही होती है। ये MI का Note 10 phone है गाइस, ठीक है। चलो तो हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट कर लेते हैं और इनकी प्रॉब्लम को पहले देख लेते हैं कि इनकी प्रॉब्लम है क्या, ठीक है फ्रेंड। तो इसी तरीके से मेरे पास रिपेयर में आया हुआ था, तो अब जिस तरीके से उनका कहना है वो तो मैंने समझ गया कि इसमें प्रॉब्लम क्या है, बट फिर भी मैं एक बार आपके सामने लाइव जो है वो देख लेते हैं कि इसके अंदर प्रॉब्लम एक्चुअली में है क्या, ठीक है। देखो गाइस अभी हमने इस सेट को ऑन करा है और ऑन करने के लिए हमें थोड़ा सा यहाँ पर टाइम लग रहा है क्योंकि ये कंप्लीट अभी तक ऑन नहीं हो रहा है। इनकी जो सेकेंड लोगो है, उनकी जो प्रोसेस है वो फिलहाल अभी तक स्टार्ट नहीं हुई है गाइस, ठीक है, जो कि 1 मिनट से ऊपर की हमारी वीडियो बन चुकी है, ठीक है। चलो कोई बात नहीं, थोड़ा सा और वेट कर लेते हैं, हम देखते हैं कि कितने टाइम में ये ऑन होता है और क्या इसके अंदर की प्रॉब्लम है, ठीक है। देखो फ्रेंड यहाँ पे सेट हमारा चालू हो गया है। अभी ये हमारी तकरीबन 3 मिनट की ये जो वीडियो है वो समथिंग रिकॉर्ड हुई है। अभी यहाँ पे आप देख सकते हो 9% बैटरी उनकी चार्ज है। इसको हम यहाँ से नेक्स्ट करते हैं। अभी यहाँ पे ये इंडिया पे सिलेक्ट है गाइस, ठीक है। तो अभी हम इसको नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। तो गाइस अभी फ़ोन हमारा पूरा फ्रीज हो चुका है और यहाँ पे कुछ भी काम नहीं कर रहा है। आप देख सकते हो टच वगैरह कुछ भी काम यहाँ पे नहीं कर रहा है। फ़ोन समझो एक हैंग, मतलब जो फ़ोन हैंग सा हो जाता है बिल्कुल उस तरीके से हो गया है। फ़ोन हमारा रीस्टार्ट हो गया, ठीक है। तो गाइस देखो ये प्रॉब्लम एक तो ऑलरेडी इसके ऊपर सॉफ्टवेयर हो चुका है जैसा कि हमने आपको बताया और जैसा कि हमने उन शॉपकीपर से सुना, ठीक है, इस पर सॉफ्टवेयर हो चुका है। अभी जो मेनली गाइस इसके अंदर प्रॉब्लम आ रही है वो अब CPU की प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ये कॉमन सी प्रॉब्लम है, बहुत सारे सेट के अंदर इस तरीके की प्रॉब्लम आ रही है, ठीक है। तो अभी मैं आपको दिखाता हूँ इसको ओपन करके। देखो इस पर फिलहाल किसी ने कोई भी काम नहीं किया हुआ है। इसके हम केन को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। देखो गाइस फिलहाल किसी ने भी कोई भी काम इसके ऊपर नहीं किया हुआ है, ठीक है। और इसके ऊपर माइक्रोन की UFS लगी हुई है, ठीक है गाइस। तो बहुत सावधानी के साथ इसके ऊपर काम करना पड़ेगा, ठीक है। तो चलो गाइस अभी इनकी CPU की प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसको रिपेयर करके क्या प्रॉब्लम सही हो पाता है प्रॉपरली या फिर नहीं, ठीक है। तो चलो सीधे चलते हैं अपने लैपटॉप स्क्रीन माइक्रोस्कोप के ऊपर गाइस।
गाइस हमने जो है इसके अंदर CPU को रिवॉल्व करके फिक्स कर दिया है, जैसे कि गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, ठीक है। CPU guys हमने यहाँ पे रिवॉल्व कर दिया अच्छे तरीके से। अब प्लस बगल में गाइस माइक्रोन का UFS लगा हुआ है और मेरे हिसाब से बहुत ही घटिया क्वालिटी का ये IC होता है, चाहे वो eMMC हो चाहे वो UFS हो गाइस, ठीक है। फिलहाल अभी UFS की जहाँ तक मैं मुझे आइडिया है कि ये भी जो है बहुत जल्दी हीट से डैमेज हो जाता है, ठीक है, जैसा कि हमने देखा है बहुत सारे फ़ोन के अंदर, ठीक है। बट ये जो क्वालिटी है ना गाइस वो बिल्कुल ही घटिया क्वालिटी का, और ये अगर आपको माइक्रोन की UFS या फिर eMMC दिखती है तो बहुत ही ज़्यादा सावधानी के साथ आपको काम करना होता है, नहीं तो आपका जो भी काम आप कर रहे हो पूरा का पूरा मेहनत बेकार हो जाएगा, जो कि मैं अपने हिसाब से जैसा कि मैंने देखा है, ठीक है। ये बहुत ही ज़्यादातर देखा है हमने गाइस, हीट लगते ही डैमेज हो जाता है ज़्यादा। अब इनके हिसाब से ज़्यादा हीट लग रहा है या कम लग रहा है वो मुझे नहीं पता, बट ज़्यादा हीट लगने के वजह से ये अक्सर हमने देखा ये डेट हो जाता है, ठीक है। तो चलो अब हम यहाँ पे मेनली चेक कर लेते हैं, क्योंकि इसके हमने CPU को रिवॉल्व किया है और हम थोड़ा सा यहाँ पे फ़ोन को फिक्स करते हैं और उसके बाद जो है हम सेट को ऑन करके देख लेते हैं। पहला स्टेप होगा गाइस कि सेट हमारा ऑन हो रहा है या नहीं हो रहा है, ठीक है। क्योंकि हमने इनकी CPU को रिवॉल्व किया है तो पहला स्टेप तो हम ये चेक करेंगे कि हमारा सेट ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, ठीक है। चलो तो अभी हम इस कंडीशन पे यहाँ पे हम सेट को ऑन करते हैं। तो देखो फ्रेंड यहाँ पे अभी हमारा सेट ऑन हो चुका है, ठीक है। ये हो गया गाइस हमारा पहला स्टेप, ठीक है। ये तो सेट पहले भी ऑन हो रहा था। मेनली इसके अंदर प्रॉब्लम ये आ रही थी कि फ़ोन हमारा रीस्टार्ट हो जा रहा था, टच हमारी वर्क नहीं कर रही थी, ठीक है। वहाँ पे फ़ोन ऑन होने के बाद हम फ्रीज टाइप का हो जा रहा था, फ्रीज हो जा रहा है जो भी बोलते हैं वो हैंग हो जा रहा था, ठीक है। तो अब वहाँ पे टच काम नहीं कर रहा था, तो अभी हम यहाँ पे चेक कर लेंगे कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है गाइस, ठीक है। तो चलो हम यहाँ पे पहले थोड़ा सा वेट कर लेते हैं सेट को ऑन होने का। तो गाइस हमारा जो सेट है वो ऑन हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे सेकंड लोगो यहाँ पे देख सकते हो, ये प्रोसेस चल रही है इनकी, ठीक है। हम यहाँ पे थोड़ा सा वेट करेंगे और देखो गाइस यहाँ पे सेट हमारा चालू हो गया।
ये आप देख सकते हो सेट हमारा चालू हो गया। हम यहाँ पे सिंपली ये नेक्स्ट वाले या फिर जो ये तीर का निशान है इस पर क्लिक करते हैं, इसको आगे बढ़ाते हैं। तो गाइस यहाँ पे हमारा टच भी काम किया और यहाँ पे ये जो है वो आगे भी बढ़ा, आप देख सकते हो यहाँ से ये आगे बढ़ रहा है, ठीक है। इस तरीके से जो है हम गाइस इसको आगे बढ़ा लेते हैं, ठीक है फ्रेंड। तो गाइस आपने देखा कि ये जो प्रॉब्लम गाइस बहुत ही ज़्यादा कॉमन है और इस तरीके की प्रॉब्लम देखने को मिलती है बहुत सारे सेट में। ऑलरेडी हमने भी इस तरीके की प्रॉब्लम अपने चैनल पर अपलोड किया हुआ है। आप हमारे मतलब सब्सक्राइबर हो गए तो आपको मालूम होगा कि इस तरीके की वीडियो हमने पहले भी अपलोड करी हुई है। बट इसके अंदर क्या, इससे पहले भी हमने एक वीडियो अपलोड करा था, उसमें क्या था, जस्ट ए सेकेंड आ रहा था, बंद हो जा रहा था। और इसके अंदर क्या है कि ये फर्स्ट लोगो ऑन होते ही जो है ना ऑफ हो जा रहा था, टच काम भी नहीं कर रहा था, ऑन होता था हैंग होके सेट बंद होके फिर से रीस्टार्ट हो जा रहा था। ये कंडीशन उस वाले फ़ोन में हो रही थी, बट ये फ़ोन के अंदर प्रॉब्लम कुछ अलग था। फिलहाल ये भी प्रॉब्लम गाइस हमारे यहाँ पे फिक्स हो गई है। यहाँ पे हमारा जो मेन सेटअप है वो भी हम आ चुके हैं, ठीक है फ्रेंड। तो उम्मीद है गाइस वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ गाइस हमारे Facebook Page को भी फॉलो कर लीजिए, वहाँ पर भी अपना जो है प्यार को दिखाइए गाइस, ठीक है। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर गाइस, ठीक है। चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय। अपना ख्याल रखें, अपनी फैमिली का ख्याल रखें।